नमस्कार, स्वागत व अभिनंदन करता हूं आप सभी दर्शकों का, सिंह राशि वालों का, विशेष रूप से हमारे यूट्यूब चैनल पर, फेसबुक पेज पर, हमारे इंस्टाग्राम पर। और उम्मीद करता हूं कि आप सभी अच्छे हैं, स्वस्थ हैं, अपना ढेर सारा ध्यान रख रहे होंगे। दोस्तों, ज्योतिष एक प्रॉपर विज्ञान है, ग्रहों पर आधारित है। इसमें किसी भी प्रकार का कोई किंतु परंतु नहीं है। आप पूरी क्लैरिटी के साथ में सब कुछ बता सकते हैं। आज आपको यही बताने की कोशिश मेरी रहेगी कि जितने भी सिंह राशि के हमारे मित्र इस वीडियो को सुन रहे हैं, जैसा आपने थंबनेल में पढ़ा कि मैं आज आपको पुरुष के बारे में भी बताऊंगा, स्त्री के बारे में भी बताऊंगा, दोनों से संबंधित जो फल है आज वीडियो के अंदर क्लियर करूंगा। इसलिए वीडियो को पूरा और ध्यान से सुने। बहुत बार हमारे सामने प्रश्न आता है जब कुंडली दिखाने के लिए आते हैं कि पंडित जी शादी का समय चल रहा है बेटे का, तो इसके लिए कौन सी राशि की लड़की देखें। लड़का कई बार बोलता है कि मेरे को अपने बिजनेस में पार्टनर चाहिए, तो कौन सी राशि के का पार्टनर यानी कि नाम का मैं देखूं जो मेरे लिए फेवरेबल रहे। नहीं तो कई बार ऐसा होता है विपरीत राशि की लड़की से शादी हो जाती है, रिश्ता नहीं चल पाता। विपरीत राशि के व्यक्ति के साथ पार्टनरशिप कर लेते हैं, ब्रेक हो जाती है और उल्टा व्यक्ति माइनस में और ज़्यादा चला जाता है। कई बार व्यक्ति लव लाइफ में गलत लड़की के साथ पड़ जाता है तो वो लड़की उसको लूट लेती है, यानी कि उसको बिल्कुल डाउन कर देती है, ऐसा होता है। तो ये डिपेंड करता है कि आखिर आपके लिए कौन सी राशि फेवरेबल है। आप सिंह राशि के हैं, पुरुष हैं, मैं आपके लिए बताऊंगा आज कि कौन सी महिलाओं के साथ आप मित्रता कर सकते हैं राशि अनुसार। ऐसे ही जितनी भी महिलाएं हैं उनके लिए कौन से पुरुष फेवरेबल रहेंगे, कौन सी राशि के रहेंगे, ये मैं आज आपको बताऊंगा। इसलिए वीडियो को पूरा और अगर आप अंत तक सुनेंगे तभी आपको लाभ मिलेगा, तभी आपको कुछ सीखने को और समझने को मिलेगा। दोस्तों, ज्योतिष प्रॉपर विज्ञान है, किंतु परंतु नहीं है। आप पूरी क्लैरिटी के साथ में एकदम बेझिझक होकर के सब कुछ बता सकते हो। फिर मैं आपको दोनों के बताऊंगा, पुरुष के और महिला के, आ, कि आखिर आपका व्यवसाय क्या कहता है। फिर मैं आपके दोनों के कंबाइन जोड़ के बताऊंगा कि शुभ रंग, शुभ वार, आपके लिए शुभ अंक, आपके लिए भाग्यशाली कारक वर्ष, ये भी मैं आपको बताऊंगा। इसलिए जुड़े रहिए, वीडियो को पूरा सुनिए, अंत तक सुनिए, बहुत कुछ सीखने को और समझने को आपको मिलने वाला है। भोले बाबा का महीना है सावन का, इस महीने में रुद्राभिषेक कराने का एक विशेष महत्व होता है। भोले बाबा की विशेष कृपा बनी रहती है, उनका आशीर्वाद बना रहता है, इसलिए रुद्राभिषेक के लिए आप संपर्क कर सकते हैं। आप अपने घर हमें बुलवा सकते हैं, आप हमारे घर ऑफिस आ सकते हैं, या फिर आप हमारे साथ वीडियो कॉल पर जुड़ के करा सकते हैं, बहुत लाभ प्राप्त होगा। इसी अनुसार यदि आप 27 जुलाई से और 31 जुलाई 2023 में मुझे मुंबई में मिलना चाहते हैं तो कुंडली बनवाने के लिए, दिखाने के लिए संपर्क कर सकते हैं। विले पार्ले वेस्ट मुंबई में मैं अवेलेबल रहूँगा। तो आइए दोस्तों, विषय को आगे बढ़ाते हुए सबसे पहले आपसे मैं बात करता हूं कि सिंह राशि के जो जातक हैं, पुरुष हैं, उनके लिए कौन सा राशि का जीवन साथी अच्छा रहेगा लव लाइफ में, व्यापारिक लाइफ में और पर्सनल लाइफ में। तो मेष राशि की लड़कियों के साथ आप आगे अपने जीवन को बढ़ा सकते हैं। ऐसे ही मिथुन के साथ भी, कन्या के साथ, तुला के साथ, वृश्चिक के साथ, धनु के साथ और कुंभ राशि के साथ, इन राशियों के साथ आप अपने जीवन को आगे फॉरवर्ड लेकर के चल सकते हैं। ये मैं आपसे कहना चाहता हूँ तीनों ही सेक्टर में जो मैंने आपसे शुरुआत में बात करी थी। अब जो राशियां बच गई उन राशियों से आप परहेज़ करें, उन राशियों वालों के साथ आप मित्रता से परहेज़ करें, ये मैं आपसे कहना चाहूँगा, अन्यथा आपको नुकसान हो सकता है और बाकी कुंडलियाँ चेक कराने से ज़्यादा क्लैरिटी आ जाती है। इसी अनुसार मैं अब आपसे बात करूंगा कि अगर आपको व्यवसाय में आगे बढ़ना है, क्योंकि बहुत सारे लोगों का ये प्रश्न रहता है कि कौन सा व्यवसाय हमारे लिए उचित रहेगा, हम सिंह राशि के हैं, तो अब राशि अनुसार व्यवसाय बताना है तो मैं बिल्कुल आपको बताऊंगा। आपकी राशि के स्वामी सूर्य ग्रह हैं और सूर्य ग्रहों के राजा हैं। सूर्य के प्रकाश से पूरा का पूरा संसार प्रकाशित होता है। सूर्य के दीपक से हमें एक नई ऊर्जा, एक किरण, एक नया उत्साह, एक नई उम्मीद प्राप्त होती है। तो इसलिए अगर आपका सूर्य, मंगल, गुरु और शुक्र ग्रह शुभ स्थिति में हो तो ऐसी स्थिति में ऐसे जो जातक होते हैं उनको काफ़ी लाभ प्राप्त हो जाता है, या इन इन ग्रहों की दशा आ जाए और ये ग्रह आपस में शुभ स्थितियों में संबंध बना रहे हों तो फिर आपको निम्नलिखित कार्यों में सफलता मिल जाती है। जैसे आ, आप एक बहुत अच्छे प्रबंधक बन जाते हैं, आपकी एग्जीक्यूशन पावर अच्छी हो जाती है, आप एक सफल व्यापारी बन जाते हैं, आप एक अच्छे फोटोग्राफर बन जाते हैं, आप कला के क्षेत्र में अच्छे आ जाते हैं, आप अभिनेता अच्छे बन जाएंगे, आप राजनीति में आगे चले जाएंगे, आप प्रशासन में आगे आ जाएंगे, आप न्यायाधीश अच्छे बन सकते हैं, आप वकालत में आगे बढ़ जाएंगे, आप पुस्तक के का प्रकाशन करने वाले बन जाएंगे, आप अच्छे लेखक बन जाएंगे, अच्छे चिकित्सक बन जाएंगे, अच्छे केमिस्ट बन जाएंगे, सेना पुलिस आदि रक्षात्मक कार्यों में आप आगे चले जाएंगे, होटल स्टेशनरी ऐसे कार्यों में आप चले जाएंगे, इंटीरियर डेकोरेशन सजावट के काम आपके लिए अच्छे रहेंगे, ठेकेदारी अच्छी रहेगी, आप एम्बेसडर बन जाएंगे, आप अच्छे मैनेजर बन सकते हैं, आपका बौद्धिक स्तर अच्छा रहेगा। ऐसी स्थिति और चंद्रमा शुभ शुभ स्थिति में हो, चंद्र सूर्य के साथ में युति बना रहा हो, तो ऐसे व्यक्ति का भाग्य उदय विदेशों में भी हो जाता है। ऐसे भी सुंदर परिस्थितियां यहाँ पर बन जाया करती हैं।
इसी प्रकार से अब मैं आगे बात करना चाहूँगा कि यदि आप सिंह राशि की जातिका हैं, कन्या हैं, तो आपके लिए जो शुभ व्यापार जीवन साथी पुरुष रहेगा वो है एक तो मेष, मिथुन, कन्या, तुला, वृश्चिक, धनु और कुंभ। इन राशि वालों के साथ में आप अपने जीवन को आगे बढ़ा सकती हैं, ये मैं आपसे कहना चाहता हूँ। और बिल्कुल एकदम डेडिकेट होकर के आप चीज़ों को व्यापारिक पार्टनर, लव लाइफ या अपनी पूरी की पूरी कंप्लीट लाइफ में वैवाहिक दृष्टिकोण से आगे लेकर बढ़ सकती हैं। यदि आपसे बात करी जाए आपके उपयुक्त व्यवसाय की, आप सिंह राशि की जातिका हैं तो आपके लिए जो व्यवसाय अच्छा रहेगा वो मैं आपको बता देता हूँ। जैसे ड्रेस डिज़ाइनिंग का वर्ग आपके लिए, आप कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स की भी तैयारी कर सकती हैं, वो बहुत अच्छा रहेगा आपके लिए, क्रैक करने के योग बन जाते हैं। मंगल केंद्र त्रिकोण राजयोग बनाता है सिंह राशि में। यदि आपका मंगल का सूर्य का योग आपस में बना हुआ है, जैसे आपकी राशि का स्वामी सूर्य हो गया, आपके कर्म का स्वामी, नौकरी का स्वामी मंगल हो गया, आपकी बुद्धि उन्नति कंपटीशन का स्वामी मंगल हो गया, मंगल ने केंद्र त्रिकोण राजयोग बनाया और मंगल खुद वहीं बैठ गया नौकरी के घर में, सूर्य भी नौकरी के घर में बैठ गया, तो आप 100% आप आईएएस, आईपीएस इस तरह की जॉब ले सकती हैं, ऐसा आपका बन जाएगा। आप अच्छी प्राध्यापक, अच्छी लेखक बन सकती हैं अगर गुरु के साथ में युति बन गई, शुक्र के साथ में अगर सूर्य की युति बन गई तो ऐसा भी घर की साज सज्जा का जो काम होता है वो अच्छा रहेगा। एक्टिंग के क्षेत्र में आप आगे आ जाएंगी, खेल कूद में, चिकित्सा में जो आपकी रुचि है वो यहाँ पर बढ़ जाएगी, ऐसे ग्रह गोचर बन जाएंगे। इसी प्रकार से अब मैं दोनों को कंबाइन करके बताऊंगा कि आपके लिए शुभ रंग क्या रहेगा। लाल रंग, गुलाबी, पीला, संतरी और हरा, ये कलर आपके लिए विशेष रूप से अच्छे हैं। अगर अशुभ रंग की बात करूं तो गहरा नीला, काला और आपको बहुत ज़्यादा प्योर वाइट कलर धारण करने से बचना चाहिए। अगर आपसे बात करी जाए आपके शुभ दिन की तो रविवार का दिन अच्छा है, सोमवार, मंगल का, बुध और गुरुवार का ये दिन आपके लिए विशेष रूप से अच्छे रहेंगे। अगर अशुभ वार की बात करी जाए तो शुक्रवार और शनिवार का दिन आपके लिए काफ़ी ज़्यादा लाभदायक रहेगा, बहुत ज़्यादा उन्नति। ये, ये शुक्र और रविवार अशुभ है और जो आ, मैंने बताया रवि, मंगल, सोम, बुध और गुरुवार ये आपके लिए अच्छे हैं। शुभ अंक की बात कर लेते हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होता है हमारी लाइफ में, 1 5 6 9 ये आपके लिए बहुत अच्छे हैं, इनमें आप कर सकते हैं। इसके अलावा अशुभ अंक हैं आपके लिए 2, 7 और 8, इन अंकों से आप बच के रहना, इन लोगों से दोस्ती करने से बचना। और मिश्रित फल आपको 3 नंबर का अंक देगा। भाग्यशाली वर्ष की यदि मैं बात करूं तो 25 वर्ष, 27 वर्ष, 30, 32, 33, 36, उनतालीस, उसके बाद 41, 42, फिर 46 और उसके बाद 52 वर्ष, ये वर्ष आपके भाग्यशाली वर्ष के रूप में जाने जाएंगे। तो दोस्तों आज एक बहुत महत्वपूर्ण जानकारी आपको मैंने दी। अगर आप भी कुंडली बनवाना चाहते हैं, दिखाना चाहते हैं, पूजा पाठ या व्रत लेना चाहते हैं तो संपर्क कर सकते हैं। अभी आपसे इजाज़त चाहता हूँ। नमस्कार, धन्यवाद।